आज की ये वीडियो पूरे चैनल की वन ऑफ द बिगेस्ट होने वाली है। आज हम पूरा कवर कर देंगे demon slayer का infinity castle arc एक सिंगल वीडियो में, कोई पार्ट्स आर्ट्स का झमेला नहीं। तो अगर तुम्हें नहीं पता तो infinity castle arc demon slayer season 4 के बाद चालू होगा, जो तुमने देखा है। अब एनीमे में तो वो मूवीज में कवर होगा, जिसको आने में कई साल लग जाएंगे। तो जब तक मैंने सोचा यही कर देते हैं। तो आज की वीडियो में ऑफकोर्स जैसे infinity castle arc है, साथ ही साथ कई सारी मेजर फाइट्स तुम्हें देखने मिलेगी। Zenitsu versus Kaigaku, Tanjiro and Giyu versus Akaza, Sanemi Muichiro Gyomei versus Kokushibo, Shinobu versus Douma, बहुत सारी चीजें कवर करेंगे। सबको सिंगल वीडियो में कवर कर दूंगा। इस वीडियो को चाहे तो मैं 10 पार्ट बना सकता था, लेकिन नहीं, अपन वैसा नहीं करेंगे। नहीं, सब्सक्राइब लाइक के लिए नहीं बोलूंगा, तुम्हें पसंद आए तो तुम खुद कर देना। और आगे बढ़ने से पहले स्पॉइलर वार्निंग देना चाहता हूँ, पूरी स्टोरी हम कवर करने वाले हैं, तो काफी मेजर स्पॉयलर्स तो तुम्हें मिलेंगे। तो अगर तुम भाई एनीमे का इंतजार करना चाहते हो 2-3 साल तक तो फिर बैठे रहना फिर, पर demon slayer की खतरनाक स्टोरी वगैरह तुम अभी इंजॉय करना चाहते हो, बाकी फिर तुम्हें तो पता है मजे तो बहुत हैं, demon slayer की बात हो रही क्योंकि। तो आ जाओ फिर मेरे और कई सारे लोगों के साथ, नहीं तो बाकी तुम्हारी मर्जी है, अगर तुम चाहो तो छोड़ सकते हो video. Let's start the journey. तो जैसा कि हमने सीजन 4 के लास्ट में देखा था demon slayer के, हमारे सारे के सारे डीमन स्लेयर्स गिर रहे होते हैं इन्फिनिटी कैसल में। तो जैसे हमारा तानजीरो गिर रहा होता है तो उसको गियू पकड़ लेता है और बचा लेता है जमीन से टकराने से। तभी उनके पास कुछ फर्जी डीमन आते हैं तो वो लोग उनसे निपटते हैं। दूसरी तरफ इगुरो एंड मित्सुरी साथ में फंस जाते हैं, कितना अनएक्सपेक्टेड था। और दूसरी तरफ ग्योमोई एंड म्यूचिरो साथ में होते हैं। एंड sanemi को हम एक जगह पे देखते हैं जो कि अपने आप से काफी ज्यादा नाराज है क्योंकि वो उबुयाशिकी को नहीं बचा पाया और उसके पास कुछ डीमंस आ जाते हैं फर्जी, तो वो उनका काम डालना चालू कर देता है। नाउ अब हम शिनोबू को देखते हैं जो कि इन्फिनिटी कैसल में घूम रही होती है, तभी उसे मिल जाता है डोमा, जिसको कि गर्ल्स को खाना काफी ज्यादा पसंद है, इसलिए वो वही कर रहा होता है वहां पे। नाउ अब शिनोबू को याद आता है कि उसकी सिस्टर कनाए ने बताया था कि जिस डीमन ने उसे मारा था वो डोमा जैसा ही था, मतलब वो डोमा ही था। और ये चीज शिनोबू खुद डोमा से कंफर्म भी कर लेती है कि तुमने मेरी सिस्टर को मारा था। डोमा कहता है कि हाँ मारा था, लेकिन उसको मैं पूरा नहीं खा पाया था, वो सन निकल आया था इसलिए थोड़ी सी रह गई, ये कहता है वो। तभी शिनोबू अपनी स्वॉर्ड डोमा की आंख में डाल देती है जिसमें पॉइजन लगा होता है, तो इससे डोमा का थोड़ा सा नुकसान होता है पर थोड़ी देर में ठीक हो जाता है। और भाई साहब को इस चीज में मजा आ रहा है, कहता है कि और पॉइजन ट्राई करो, कितने पॉइजन है तुम्हारे पास, सब डाल दो मेरे अंदर, बहुत मजा आ रहा है इस चीज में, प्लीज शिनोबू डालो। नाउ अब हम डोमा की बैक स्टोरी देखते हैं जिसमें कि वो वो छोटा था तभी से उसके पास रेनबो जैसी आंखें थी, रंग बिरंगी, तो इसलिए उसके पेरेंट्स ने एक रिलीजन, एक कल्ट टाइप का बना दिया एंड उसका भगवान बना दिया डोमा को, छोटे वाले डोमा को। एंड लोगों को लगने लगा कि ये गॉड्स की बातें सुन सकता है या फिर गॉड से बात कर सकता है, और इसलिए लोग इसकी पूजा करने लगे, इसके पास आके अपने दुख दर्द बताने लगे। और इस सबको देखकर डोमा को काफी बुरा लगता था क्योंकि उसको खुद को ही पता है कि वो गॉड्स वॉड्स की कोई बातें नहीं सुनता, ये दुनिया के लोग ही इतने वीक होते हैं कि वो रियलिटी को फेस नहीं कर पाते और कुछ भी अपने मन से बना लेते हैं, फेरी टेल्स कहानी को ही सच मान लेके बैठ जाते हैं। एंड डोमा का मानना था कि गॉड्स वगैरह कुछ भी एग्जिस्ट नहीं करते, कोई ऐसा नहीं है यहाँ पर, और उसको लगता था इतनी सी चीज लोगों को समझ नहीं आती थी, और इसलिए डोमा फिर उन्हें अपने दुख दर्द से छुटकारा दिलाने लगा, उन्हें इस जिंदगी से ही छुटकारा दिला के। एंड तो वापस आते हैं जहाँ पर Shinobu douma से लड़ती है, कई सारे अटैक करती है Shinobu douma पे, पर douma को कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा होता है। पर douma के अटैक Shinobu पे काफी ज्यादा काम कर रहे होते हैं। Shinobu का लेफ्ट लंग पूरा तरीके से डैमेज हो जाता है, जिससे काफी ब्लड लॉस भी होता है। इतनी बुरी हालत में भी Shinobu सोचती है कि अगर पॉइजन मैं इसके गले में डाल दूं तो शायद कोई बात बने, एंड इसलिए अपनी पूरी जान लगा के बची कुची वो उसके गले में शॉट डाल देती है पॉइजन के साथ सक्सेसफुली। एंड now हम Shinobu की बैक स्टोरी देखते हैं, जिसमें Shinobu, उसकी सिस्टर एंड मम्मी पापा खुशहाली से रहते थे। पर एक दिन उनके घर में डीमन घुस जाता है एंड पेरेंट्स को मार देता है। उन दोनों को भी मारने वाला होता है, लेकिन himejima आके वहां पे उन दोनों को बचा लेता है। एंड तभी ये दोनों Kanao एंड Shinobu दोनों बहनें डिसाइड करते हैं कि जैसा हमारे साथ हुआ है वैसा किसी और के साथ हम नहीं होने देंगे। पर सैडली जो Shinobu ने अटैक किया था वो भी douma पे बिल्कुल काम नहीं करता। फिर भाई साहब douma Shinobu को इस तरीके से कुछ जकड़ लेता है बुरी तरीके से, एंड douma कहता है कि Shinobu मैं तुम्हें नहीं मारूंगा, अपन दोनों हमेशा इटर्निटी तक जिएंगे, तुम्हारे कोई लास्ट वर्ड है तो बोलो Shinobu, मैं सुनूंगा। Shinobu कुछ मीठे शब्द बोलती है, नरक में सड़। एंड तभी इसी मूवमेंट पर वहां पे Kanao पहुंच जाती है, जो कि Shinobu को छुड़ाने का कोशिश करती है स्लैश मार के, लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। एंड भाई साहब देखते ही देखते douma Shinobu को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है। एंड दूसरी तरफ का हम सीन देखते हैं जहां पर अपना Zenitsu भाई साहब मिलता है kaigaku से। पहले उसका सीनियर था, उसके साथ ही ट्रेनिंग किया करता था जब जिगोरो टीचर थे उनके, पर अब ना वो अपर मून 6 बन चुका है एंड Zenitsu के सामने है। अब यहाँ पे अपर मून की थोड़ी नंबरिंग वगैरह चेंज हो गई है, कुछ पुराने मर चुके हैं एंड नए आए हैं, इसलिए नंबरिंग ऊपर नीचे हो गई है, तो तुम कंफ्यूज मत होना। एंड now अब अपना क्रो पूरे में खबर फैला देता है कि Shinobu नहीं रही, अपर मून 2 ने मार दिया। एंड उबुयाशिकी के जाने के बाद उसका बड़ा बेटा जो कि सिर्फ 8 साल का है वो उसकी जगह लेता है। एंड उसके साथ है उसकी दो सिस्टर्स। दो सिस्टर्स तो उबुयाशिकी के एंड उसकी वाइफ के साथ रही, उनने उनका साथ कभी नहीं छोड़ा, इसलिए वो दोनों उनके साथ चल बसी। पर अभी दो सिस्टर एक भाई है एंड ये तीनों मिलके अभी पूरे फाइट सीन्स का एनालाइजेशन कर रहे हैं एंड गाइड वगैरह कर रहे हैं डीमन स्लेयर्स को इस भूल भुलैया वाले इन्फिनिटी कैसल में। एंड इन तीनों बेचारों ने अपनी पूरी की पूरी फैमिली खोई है, लेकिन बेचारे इमोशंस को जैसे तैसे काबू करके अपना काम कर रहे हैं, क्योंकि रोध हो तो बाद में भी लेंगे, लेकिन अभी वो काफ़ी बड़ा मूवमेंट है। नाउ अब Zenitsu kaigaku से चिल्ला के कहता है कि तुम डीमन क्यों बने, क्योंकि तुम डीमन बने जब ही हमारे जिगोरो सुसाइड कर लिया तुम्हारी वजह से। तो kaigaku बोलता है तो क्या रोऊं क्या उसके लिए। आगे kaigaku बोलता है मैं हमेशा वहां पे रहा हूँ जहां मेरी इज्जत हुई है। एंड Zenitsu काफी गुस्सा होता है एंड kaigaku Zenitsu पे अटैक करने की तैयारी कर रहा होता है, उतने में भाई साहब Zenitsu उसे काट देता है। अब यहाँ पे हम थोड़ी सी बैक स्टोरी देखते हैं kaigaku की। अब शायद तुमने नोटिस कर लिया होगा, kaigaku himejima के टेम्पल में उसके साथ रहा करता था। एक यही बंदा है जिसने थाली में छेद किया था एंड वो यहाँ पे बताता है वो इसने इसलिए किया क्योंकि वो जीना चाहता था। एंड वहाँ टेम्पल से भागने के बाद उसकी हालत काफ़ी ज़्यादा खराब हो जाती है, रहने के लिए घर नहीं है, गंदा गंदा पानी पीता रहता है।
तभी उसको एक दिन मिलता है अपर मून वन kokushibo, वो उसे और लंबा जीने का ऑफर देता है और अपना ब्लड भी। एंड इसी तरीके से kaigaku अपर मून डीमन बनता है। एंड फिर Zenitsu एंड kaigaku की काफी घमासान फाइट होती है जिसमें कि kaigaku कई सारे फॉर्म्स यूज करता है थंडर ब्रीदिंग के, जिससे कि Zenitsu काफी ज्यादा डैमेज हो जाता है। एंड तभी Zenitsu को kaigaku के साथ बिताई हुई पुरानी कुछ मेमोरीज याद आती है उनके ट्रेनिंग के दिनों की, कि जब वो लोग साथ में ट्रेनिंग किया करते थे तो बाकी लोग एंड kaigaku काफी बुरा भला बोला करता था Zenitsu को, क्योंकि Zenitsu काफी रोता होता था। पर अपना Zenitsu kaigaku के काफी रिस्पेक्ट करता था। पर kaigaku उसको पहले से ही काफी पोक वोक करता था कि तुम तो बस फर्स्ट फॉर्म में अटके रह गए हमेशा के लिए, तुम तो कुछ कर ही नहीं पाओगे, तुम्हारा इस धरती पे एग्जिस्ट करना ही एक बोझ टाइप का है धरती के लिए, ये वो। एंड इवन यहाँ पर इन दोनों की फाइट के बीच में भी वो पोक कर रहा है Zenitsu को कि तुम तो अभी तक फर्स्ट ही फॉर्म में अटके रह गए। एंड ऐसी लड़ाई करते करते Zenitsu का मुंडा सटक जाता है बातें सुन के। वो Zenitsu एकदम से सीधा इस्तेमाल कर देता है thunder breathing seventh form. Kaigaku की गर्दन एक बार में कट जाती है। एंड now मैं तुम्हें बता दूं थंडर ब्रीदिंग में सिर्फ छह फॉर्म्स हैं, सातवां का भी था ही नहीं। kaigaku समझ ही नहीं पाया यहाँ पे हो क्या गया, क्योंकि उसने कभी सोचा ही नहीं था कि Zenitsu ऐसा कुछ भी कर सकता है, इसलिए वो अभी समझ रहा है गर्दन कटी कटाई में कि क्या हुआ यहाँ पे। आगे फिर kaigaku बोलता है कि जरूर जिगोरो ने तुम्हें नया फॉर्म सिखा दिया होगा, चुपचाप चुपचाप, मुझे नहीं सिखाया। Zenitsu बोलता है कि नहीं, ये फॉर्म मैंने खुद ने बनाया है ट्रेनिंग करके। एंड Zenitsu बताता है कि ये फॉर्म मैंने इसलिए बनाया था कि एक दिन कभी हम साथ में कभी मिशन पे जाएंगे तब मैं ये यूज करूंगा, पर अब तुम्हारे खिलाफ ही यूज करना पड़ा है। एंड अब Zenitsu का भी स्ट्रेंथ स्टेमिना सब कुछ पूरा खत्म हो चुका है, तो वो नीचे गिर रहा होता है। तभी वहां पर यूशिरो आके उसको बचा लेता है और अपने kaigaku की कहानी तो खत्म हो ही गई। एंड now अपने अंतर्मन में Zenitsu अपने ग्रैम्स यानी कि जिगोरो से बात करता है एंड वहां पे माफी मांगता है कि माफ करना ग्रैम्स, मैं कभी kaigaku के साथ नहीं हो पाया जैसा आपने कहा था, अगर मैं उसके हर वक्त साथ रहा होता तो शायद आज वो डीमन ना बनता, पर अब जो भी हुआ इस सब की वजह से आप मुझे नफरत तो नहीं करेंगे ना ग्रैम्स। एंड उसके ग्रैम्स बोलते हैं नफरत बेटा तुम मेरी शान हो। एंड Zenitsu जैसे कि डैमेज्ड है तो उसकी मदद यूशिरो एंड मुराता की टीम करती है। एंड यूशिरो यहाँ पे कंफर्म करता है kaigaku अभी नया नया अपर मून बना था या फिर डीमन ही बना था, इसलिए वो अपनी एबिलिटीज को उतनी अच्छे तरीके से नहीं जानता था और यूज नहीं कर पाता था, इसलिए Zenitsu उसको हरा पाया। नहीं तो अगर एक दो साल बाद मिलता Zenitsu kaigaku से तो कोई मैच नहीं था दोनों के बीच। नेक्स्ट हम दूसरी जगह एक सीन देखते हैं जहां पर कि Tanjiro एंड Giyu जैसे कि साथ में है, उनके सामने एंट्री लेता है भाई साहब आकाजा। और muzan अब देखते हैं जो कि एक ककून बन गया है, वो उन दवाइयों को डाइजेस्ट करने की कोशिश कर रहा है जो कि तमायो ने दी थी उसे वापस इंसान बनाने के लिए, वो उनको पचा रहा है जिससे कि असर खत्म हो जाए उनका। अपनी नेजुको चांद को देखते हैं फिर हम, जो कि ओरोकोडाकी के साथ है। एंड ओरोकोडाकी के पास तमायो ने मेडिसिन वगैरह रख दी है जो नेजुको को कैसे क्या देनी है उसने समझा दी है। इस मेडिसिन से नेजुको वापस ह्यूमन बन जाएगी। एंड ओरोकोडाकी कहते हैं कि अगर ऐसा हो गया सही में तो muzan के तो सारे इरादों पे पानी फिर जाएगा। एंड फिर आते हैं हम अपनी मेन फाइट पे Tanjiro and Giyu versus Akaza, जिसमें सबसे पहले Tanjiro Akaza का एक हाथ काट देता है।
जिसके काउंटर में आकाजा एक अटैक करता है तानजीरो पे, लेकिन तानजीरो उसको भी डॉज कर देता है। गियू ये देख के हक्का बक्का रह जाता है एंड तानजीरो से कहता है कि तानजीरो तुम एक हाशिरा लेवल के हो गए हो। एंड आकाजा भी इंप्रेस है तानजीरो की प्रोग्रेस देख के, इसलिए वो अपनी ब्लड डीमन टेक्निक डिप्लॉय कर देता है। तानजीरो एंड गियू मिलके आकाजा से काफ़ी तगड़ी खतरनाक सी हैवी फाइट लड़ते हैं, जिसमें कई सारे अटैक्स हो रहे होते हैं। नाउ फिर लड़ाई के बीच में आकाजा रेंगोकू के बारे में उल्टे सीधे शब्द बोलने लगता है। तानजीरो गुस्सा होता है। आकाजा बोलता है कि मैं सिर्फ वीक का मजाक उड़ाता हूँ, वो होते ही इतने बेकार है, मजाक के लायक। तो तानजीरो रिप्लाई में बोलता है कि वीक को अगर तुम सहारा दोगे तभी तो वो स्ट्रांग हो पाएगा। जैसे मान लो एक छोटा सा बच्चा है, शुरू में तो वो वीक रहेगा, लेकिन अगर तुम उसे अच्छे से बड़ा करोगे तो वो एक दिन स्ट्रांग बनेगा जरूर। एंड तानजीरो की इन मीठी मीठी बातों से आकाजा काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है, क्योंकि उसे इस चीज से थोड़ी बहुत अपनी बैक स्टोरी याद आ जाती है। एंड फिर दोनों में फाइट चालू होती है। एंड यहाँ पे भाई साहब सही में तानजीरो बहुत तगड़ी फाइट दे रहा है आकाजा को। He really came a long way. And अब रेंगोकू के छोटे भाई को हम देखते हैं जो कि प्रे कर रहा है, दुआ कर रहा है कि मदद करो उन लोगों की। एंड उसने एक लेटर भेजा है तानजीरो को, जिसमें ये लिखा है कि पुराने टाइम में योरिची ने कैसे मुजान को धूल चटाई थी, पर वो लेटर अभी तानजीरो के पास नहीं पहुंचा है क्योंकि क्रो की थोड़ी सी फटी पड़ी है उनकी फाइट देख के, क्रो अभी डर के छुपा है। एंड गियू सान का भाई लड़ते लड़ते मार्क डेवलप हो जाता है एंड उसका मार्क कुछ इस तरीके का है। एंड ऑफ कोर्स इससे उसकी स्पीड एंड एजिलिटी काफी ज्यादा बढ़ जाती है, लेकिन आकाजा फिर भी काफी सटीक टक्कर दे रहा होता है। एंड फिर तानजीरो दिमाग लगाता है कि इस तरीके से अगर फाइट चली थी चलेगी तो कुछ नहीं हो रहा, हमारा स्टेमिना खत्म हो जाएगा थोड़ी देर में, क्योंकि हम ह्यूमंस हैं, इसलिए कुछ और सोचना पड़ेगा। तो आकाजा यहाँ पे कोई भी अटैक उस पर करोगे, तुम ब्लाइंड स्पॉट पे भी अटैक करोगे तो वो डॉज कर लेता है। तो तानजीरो दिमाग लगाता है कि क्रैक करने की कोशिश करता है कि ये कर कैसे रहा है, गैस कैसे कर रहा है इतने अच्छे से अटैक को। तो तानजीरो यहाँ पर इनोसुके की बातों को याद करता है, क्योंकि वो भी ऐसा कुछ यूज करता है जिससे कोई व्यक्ति अगर इनोसुके के कोई बॉडी पार्ट को देखेगा बैटल स्पिरिट से, यानी कि लड़ने की भावना से, तो इनोसुके को पता चल जाए कि सामने वाला व्यक्ति कहाँ पे एम कर रहा है। एंड तानजीरो समझ जाता है कि ऐसे ही कुछ पक्का से आकाजा भी यूज कर रहा है, क्योंकि जब वो अपनी टेक्निक डिप्लॉय करता है ब्लड डीमन आर्ट जैसे कि उसका एक कंपास टाइप का बना लेता है, वो जरूर उस इस चीज में उसकी हेल्प कर रहा है। तो अब तानजीरो को पता चल गया है कि इनोसुके जैसी आकाजा की पावर है, तो तानजीरो को उसकी वीकनेस भी पता है कि अगर तुम उसको बुरे इंटेंट से नहीं देखोगे, मारने के इंटेंट से नहीं देखोगे, तो वो पता नहीं लगा पाएगा कि तुम कहाँ पे एम कर रहे हो। एंड लड़ाई में तानजीरो भी कुछ ऐसे ही कुछ ट्रिक यूज करता है जिससे कि वो भी आकाजा का अटैक डॉज कर लेता है। अब तानजीरो को कुछ पुरानी बातें याद आती हैं अपने डैड की, जिसमें वो हिनोकामी कागुरा के बारे में बताते हैं कि हिनोकामी कागुरा डांस को तुम्हें सनसेट से लेकर सनराइज तक नॉन स्टॉप करना पड़ता है। एंड इसके बीच में तुम्हें अपने सारे सेंसेस को माहिर करना होता है, मतलब सेंसेस को इतना मास्टर कर लो कि तुम अपनी बॉडी के कण कण को कंट्रोल कर पाओ। एंड इससे व्यक्ति ट्रांसपेरेंट वर्ल्ड को एक्सेस कर सकता है। ये एक मतलब स्टेट है ट्रांसपेरेंट वर्ल्ड। कोई बंदा अगर इसको एक्टिवेट कर लो तो उससे दुनिया कुछ इस तरीके की दिखती है।
Tanjiro, जो कि तानजीरो के डैड हैं, उनके मरने के 10 दिन पहले एक इंसिडेंट होता है जिसमें उनके घर के पास एक काफी बड़ा भालू आता है जो कि पहले 8 लोगों को मार चुका है। एंड जब वो तानजीरो के घर पे आता है तो तानजीरो के डैड भालू के अटैक को डॉज करके सट्ट से उसकी गर्दन उड़ा देते हैं। तानजीरो के डैड ये चीज कर पाए थे ट्रांसपेरेंट वर्ल्ड का यूज करके। तानजीरो भी आकाजा का अटैक डॉज कर पाया ट्रांसपेरेंट वर्ल्ड की मदद से, क्योंकि ट्रांसपेरेंट वर्ल्ड से तुम सामने वाले के मसल्स वगैरह को देख सकते हो, जिससे अटैक जज करने में आसानी होती है। अब तानजीरो दूर से ऑब्जर्व करता है गियू एंड आकाजा की फाइट को, तभी वहां पर आकाजा गियू को भी डोनट बनाने लगता है, लेकिन इस बार तानजीरो उसके अटैक को समझ के गैस करके उसका हाथ ही काट देता है, जिससे कि गियू का डोनट नहीं बन पाता। और फिर Akaza blood demon art use करता है जिससे कि वो कंपास टाइप का बना लेता है। एंड यही इसकी ऐसी टेक्निक है जो कि इसको बता देती है कि कहाँ से अटैक आने वाला है। जिसकी जितनी ज़्यादा बैटल स्पिरिट होगी उतने तेज ये सिग्नल दे देगी ये चीज़ इसको कि हाँ यहाँ से अटैक आ रहा है। तो तानजीरो यहाँ पर अपनी बैटल स्पिरिट पे बिल्कुल पूरा हंड्रेड परसेंट काबू पाके आकाजा के पीछे आ जाता है, जो कि आकाजा समझ ही नहीं पाता। एंड यहाँ पर तानजीरो एक पौधे की तरह शांत हो चुका है, उसकी बैटल स्पिरिट एक पौधे की तरह है, बिल्कुल जीरो परसेंट। तो इसलिए आकाजा को समझ में ही नहीं आया तानजीरो कहाँ है, उसका प्रेजेंस ही फील नहीं होता उसको। एंड इसी तरीके से पीछे से आके तानजीरो आकाजा की गर्दन उड़ा देता है। एंड गला कटने के बाद भी ऑफकोर्स आकाजा नहीं मरता, अपर मून थ्री है वो, मतलब उसका वीक पॉइंट कहीं और है। एंड बिना मुंडी के आकाजा एक अटैक करता है तानजीरो में, जिससे कि तानजीरो भाई साहब बेहोश हो जाता है। एंड फिर बीच में गियू आ जाता है कि तानजीरो को मारने से पहले मुझसे लड़ना होगा। नाउ अब आकाजा की मेमोरीज उस पर हावी हो रही है। कोई लड़की उसे मना कर रही है, पीछे से खींच रही है कि छोड़ो ये सब, लड़ाई वड़ाई मत करो। आकाजा कहता है कि नहीं, मुझे लड़ना होगा, मुझे स्ट्रांग बनना होगा, नहीं तो मैं डैड के लिए दवाई नहीं ला पाऊंगा चुरा के। And now we see the back story of Akaza. And सही में भाई साहब तुम रोने वाले हो, पहले बता दूं मैं, रुमाल वुमाल रख लेना मिले तो। आकाजा की बैक स्टोरी में हम देखते हैं कि उसके पास बस डैड बस होते हैं एंड वो भी काफ़ी बीमार रहते थे। एंड आकाजा काफ़ी गरीबी में पला बड़ा है, बचपन में काफ़ी गरीब था, इसलिए उसके पास दवाई खरीदने तक के पैसे नहीं थे। एंड दवाइयाँ खरीदने के लिए आकाजा चोरी किया करता था एंड पकड़े जाने पर खूब पिटता था। एंड जितने बार पकड़ा जाए उसके हाथ पे एक लाइन बना दी जाती थी टैटू टाइप में। एंड इसी तरीके से उसे अपने हाथ की लाइन्स मिली। एंड ऐसे करते करते एक दिन उसके डैड को पता चल गया कि ये चोरी करके दवाइयाँ ला, लाया करता था, इसलिए उसके डैड सुसाइड कर लेते हैं। एंड नाउ इस चीज से आकाजा एकदम बिल्कुल टूट जाता है, कहता है कि गरीब इस दुनिया में चैन से जी ही नहीं सकता because nobody gives a fuck, और कचरे जैसा ट्रीट किया जाता है हमें। एंड आगे कहता है कि मैं आपके लिए मरने को तैयार था डैड, आप क्यों मरे।
एंड इसके बाद वो लोगों को पीटना, अपने क्राइम वगैरह जारी रखता है। पर एक दिन एक डोजो का व्यक्ति आके उसे अपने साथ ले जाता है पेल पाल के, नॉर्मली तो आता नहीं वो। एंड उस बंदे का नाम केइजो पता चलता है, जो कि मार्शल आर्ट का एक डोजो चलाता है, जिसमें वो बेयर फिस्ट स्टाइल से लड़ना सिखाता है, मतलब हाथ का यूज करके। एंड अभी ह्यूमन वाले आकाजा को हम हाकुजी बोलेंगे क्योंकि उसका नाम पहले यही था, हाकुजी। और केइजू हाकुजी मतलब आकाजा को एक काम के लिए लाता है, और वो काम है केइजू की छोटी बहन का ध्यान रखना, जो कि काफी बीमार रहती है। पहले ये जिम्मेदारी केइजू ने अपनी वाइफ को दी थी, लेकिन भाई साहब वो पता नहीं इससे तंग आके डूब के ही मर गई। नहीं रियली यही है। एंड अपने हाकुजी को सेवा का थोड़ा सा आइडिया है क्योंकि उसने अपने पापा की भी कर रखी है जो कि बीमार रहते थे, तो इसी तरीके से वो काम पे लगता है, केइजू की बहन का अच्छा ध्यान रखता है। और इसी दौरान दोनों में बातचीत भी होने लगती है। एंड वो लड़की किसी फायर फेस्टिवल में जाने की बात करती है जो कि साल में एक बार होता है। तो अपना हाकुजी बोलता है कि जब तुम ठीक हो जाओगी तो मैं वादा करता हूँ मैं तुम्हें वहां पे लेके जाऊंगा। तो ये डोजो जो है वो केइजू का है एंड केइजू को ये डोजो एक ओल्ड मैन से मिला था जिसको उसने गुंडों से बचाया था, तो उस ओल्ड मैन ने भाई साहब डोजो ही दे दिया। पर इस डोजो के साथ थोड़े से लफड़े थे, कोई और लोग हैं जो इस डोजो को पाना चाहते थे, लेकिन अब केइजू को जैसे मिल गया है तो केइजू को वो लोग काफी तंग किया करते हैं, और जो केइजू के पास सीखने आता था उसको भी ये लोग काफी तंग किया करते हैं, इसलिए यहाँ पर केइजू के डोजो में कोई स्टूडेंट है ही नहीं। नाउ अब अपना हाकुजी जो कि केयर कर रहा है उसकी सिस्टर की, नाउ अब वो फ्री टाइम में फाइटिंग की ट्रेनिंग भी करने लगा है। यहीं वो अपनी फिस्ट से लड़ने वाली स्टाइल सीखता है। नाउ ऐसे करते करते अब काफ़ी टाइम बीतता है एंड धीरे धीरे वो लड़की जिसका नाम कोयुकी है वो भी ठीक होने लगती है। और नाउ अब अपना हाकुजी भी 18 साल का हो चुका है, तो केइजू फैसला करता है अपना जो उसका डोजो है हाकुजी के नाम करते एंड अपने सिस्टर को भी हाकुजी को देने का फैसला करता है, सौंपने का फैसला करता है। और इस सब से भाई हाकुजी बहुत खुश हो जाता है क्योंकि उसने नहीं सोचा था कि उसको ऐसा दिन भी देखने मिलेगा। तो फिर हाकुजी अपने डैड को याद करता है और कहता है कि हाँ डैड सही कहा करते थे कि ईमानदारी से भी जिंदगी जी जा सकती है। एंड नाउ अब हाकुजी के पास मौका है अपनी लाइफ रीस्टार्ट करने का, पुराना भुला के नए सिरे से जीने का। और इसी चीज को बताने हाकुजी अपने डैड की ग्रेव के पास आता है उनको अपनी मैरिज के बारे में बताने। पर हाकुजी या फिर अपने केइजू के डोजो के बाजू वाले जो बंदे हैं जो कि उनसे खुश नहीं है, वहां पर उनके डोजो में कोई दूसरी स्टाइल होती है यूज। केइजू को डोजो को अपना बनाने के लिए वो लोग कई सारी नॉर्मल फाइट्स वगैरह भी करते हैं, मतलब चैंपियनशिप टाइप, जो जो जीता डोजो उसका। पर केइजू एंड हाकुजी भी काफी स्ट्रांग हो चुका था सीख सीख के, तो इन दोनों के वो लोग फेयर फाइट में कभी भी नहीं हरा पाए। एंड धीरे धीरे उन लोगों की जलन काफी ज्यादा बढ़ जाती है। अब जैसे कि अपना हाकुजी तो अपनी डैड की ग्रेव के पास गया था, लेकिन जैसे ही वो वहां से अपने डोजो वापस आता है उसको पता चलता है कि ये जो बाजू के डोजो वाले लोग हैं नॉर्मल फेयर फाइट में तो कभी हरा नहीं पाए, इसलिए इन लोगों ने क्या किया, केइजू के डोजो में जो कुआं है वहां पर उन लोगों ने पॉइजन मिला दिया, पॉइजन मिला दिया था। और इससे क्या होता है, इससे ये होता है कि केइजू एंड कोयुकी दोनों मारे जाते हैं। और अब नाउ आकाजा अब पूरी तरीके से शैटर्ड हो जाता है, उसका दिमाग सटक जाता है। उसने वादा किया था कोयुकी से कि वो नेक्स्ट ईयर फायर फेस्टिवल दिखाएगा, पर वादे वादे ही रह गए।
नाउ अब रात में आकाजा अपने डोजो के कुछ थोड़े बहुत स्टूडेंट्स को लेके बाजू वाले डोजो में चुपचाप अटैक कर देता है और वहां के लोगों को बहुत बुरी तरीके से मार देता है। इतनी बुरी तरीके से मारता है कि लोग जब सुबह पता चलता है कि यहाँ पे क्या हुआ, लोग शकल तक नहीं पहचान पाते कि कौन क्या है, इतना बुरा मारता है। एंड अब नाउ अपने हाकुजी ए के ए आकाजा, अब उसके पास कुछ नहीं बचा ना, अब उसके पास कोई जीने की वजह है, तो ऐसे ही फिरने लगता है ना वो अपने होश टाइप में है, मतलब उसको कुछ नहीं समझ में आ रहा। तभी घूमते घूमते रास्ते में उसको मिल जाता है मुजान। एंड मुजान हाकुजी से कहता है कि मैं ट्वेल्व डीमन मून्स बना रहा हूँ, क्या तुम उसके मेंबर बनोगे? और यही कहते ही साथ मुजान अपना हाथ हाकुजी के मुंह में डाल देता है और हाकुजी कहता है कि जो करना हो मेरे साथ अब कर लो, अब मुझे किसी चीज से कोई फर्क नहीं पड़ता। एंड इसी तरीके से हाकुजी एक लड़का जिसे लाइफ ने एक और मौका तो दिया था लेकिन उतनी ही जल्दी छीन भी लिया, और यही लड़का बनता है आकाजा। एंड नाउ जैसे कि अब आकाजा को अपना पास्ट याद आ चुका है, उसकी गर्दन भी अब रीजनरेट हो रही है और तानजीरो को भी होश आ जाता है, लेकिन काफी ज्यादा वीक है अभी तानजीरो, अपनी स्वॉर्ड तक नहीं उठा पा रहा है। तभी आकाजा एक अटैक करने के लिए तैयार होता है, पर तानजीरो गियू के साथ उस अटैक को डॉज करने के लिए होता है, लेकिन बाद में जब देखता है कि सच में तो आकाजा ने अटैक खुद पे ही कर लिया और कुछ ऐसी हालत कर ली है, क्योंकि अब उसे जैसे कि अपना पास्ट सब याद आ चुका है तो बातें भी याद आ चुकी है जो कि केजू ने उससे कही थी कि ये जो फाइटिंग स्टाइल है वो प्रोटेक्ट करने के लिए है, और ये भी कहा था कि कभी बुरा रास्ता मत चुनना, इस फाइटिंग स्टाइल पे दाग मत लगने देना। और उसके फादर ने भी यही बोला था कि ईमानदारी से जीना बेटा। एंड नाउ जैसे कि उसे ये सब याद आ चुका है तो अब उसको पता है कि उसे किससे तबाह करना है, खुद को। पर जैसे कि वो खुद पे अटैक कर लिया है लेकिन बॉडी उसकी डीमन की है तो वो फिर से रीजनरेट होने लगती है उसकी मर्जी के खिलाफ भी। नाउ फिर आकाजा अपने मन में अपने मास्टर एंड अपने फादर को याद करता है, जहाँ पे वो लोग आकाजा से कहते हैं कि चिंता मत करो, हम तुम्हारे साथ ही हैं, पर हम तुम्हें हेवन नहीं ले जा सकते। पर उसी वक्त वहां पे मुजान उसके दिमाग पे हावी होने लगता है कि तुम्हें लोगों को मारना है, स्ट्रॉन्ग बनना है। तभी उसके पास कोयुकी आती है जो कि उससे कहते हैं कि बस करो आकाजा, अब रुकने का टाइम आ गया है। और नाउ आकाजा अब फिर से हाकुजी बन गया है। तो सबसे पहले तो वो कोयुकी से सॉरी बोलता है कि माफ करना मैं तुम्हें नहीं बचा पाया। पर इसी बात पे कोयुकी बोलती है कि तुम वापस पहले जैसे हो गए, इसकी मुझे बहुत खुशी है, welcome back my husband. And इसी तरीके से आकाजा को मिलती है मुक्ति इस दुनिया से। हाँ। एंड नाउ अब तानजीरो एंड गियू की हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब है और खबर तो वैसे फैली गई है कि दोनों ने मिलके आकाजा को हरा दिया। इससे kokushibo disappoint होता है एंड douma हैरान, और douma तो उसके लिए अपने झूठे आंसू भी बहाता है, पर कनाए यहाँ पे पकड़ लेती है कि तुम एक नंबर के झूठे मक्कार हो, तुम्हें दूसरों के लिए कुछ फील हो ही नहीं सकता, तो ये मगरमच्छ के आंसू मत बहाओ, तुम्हारे काम ही से पता चलता है। और उसके काम हमें पता है क्या है, वो लेडी ईटर है। एंड douma बताता है कि आकाजा ने कभी किसी लेडी पे हाथ नहीं उठाया। Now Kanao and douma की फाइट अब चालू होती है, जिसमें अपनी फास्ट स्पीड की वजह से एक दो स्प्लैशेस मार पाती है कनाओ, और कनाओ भी सरप्राइजिंगली काफी अच्छी तरीके से उसके बॉडी मूवमेंट्स को जज कर रही है एंड डॉज भी कर रही है अटैक्स। एंड ऐसे ये लोग अपने अलग अलग टाइप के अटैक्स यूज करते हैं एक दूसरे पे। तभी वहां पर douma इसकी तलवार छीन लेता है और अपने ब्लड डीमन आर्ट से अटैक करता है। तभी वहां पर हम देखते हैं क्रोज इनोसुके को रास्ता दिखा के इसी फाइट में ले आते हैं, और यहाँ के इनोसुके को पता चलता है कि शिनोबू नहीं रही, पर douma इसी बात पे कहता है कि वो मरी नहीं है, वो मेरे अंदर इटर्निटी तक रहेगी, मैं सबके साथ ऐसा ही करता हूँ, वो सब मेरे अंदर इटर्निटी तक जिंदा रहते हैं अपनी दुख परेशानी से दूर। एंड now फिर इन दोनों की फाइट चलती है, जहां पर इनोसुके अपनी फ्लेक्सिबल बॉडी का यूज करके कनाओ की स्वॉर्ड वापस उसे ला देता है उसके लिए। Now douma पता नहीं यहाँ पे याद करता है अपने दिमाग में उंगली डाल के कि कहाँ देखा है उसने इनोसुके को पहले। douma बताता है कि एक वुमेन आई थी मेरे कल्ट में मदद मांगने, क्योंकि उसका हस्बैंड उसे काफी पीटता था। तो douma कहता है इनोसुके शायद वो तुम्हारी मॉम थी, और douma बताता है कि इनोसुके तुम्हारी मॉम काफी सुंदर थी और ऊपर से सिंगिंग भी काफी अच्छी करती थी, इसलिए douma उनको खाना नहीं चाहता था। और अब इनोसुके को भी हल्का हल्का गाना याद आ रहा है जो कि लोरी के रूप में उसकी मॉम गाती थी। तो douma कहता है कि उनको मारने का तो मेरा कभी मारने का इरादा नहीं था, पर एक दिन उनको douma के काले राज पता चल जाते हैं, वो अपने भक्तों के साथ क्या करता है। तो यही देख के इनोसुके को लेकर उसकी मॉम भागती है बचने के लिए, पहाड़ के एंड में जाके रुक जाती है क्योंकि उसके पार कोई रास्ता ही नहीं बचा। पीछे से आता है तभी douma का एक स्लैश, एंड वहीं से अब छोटा सा इनोसुके नीचे गिर जाता है, पानी में गिरता है। तो douma का लगता है कि ये तो गया, और फिर douma इनोसुके को बताता है कि किस तरीके से उसने उसकी मॉम की एक एक बोन खाई। ब्रो इससे भाई साहब इनोसुके हो जाता है आग बबूला। एंड now अब इन तीनों की फाइट चालू होती है, जिसमें कि douma तो वैसे दोनों पे भारी पड़ रहा है, पर अपने दोनों बंदे लगे हुए हैं। जहां पर douma तो पंखे टाइप यूज करता है एंड उसका blood demon art winter type का है, ठंडे अटैक करता है बर्फ बुर्फ के। और इनोसुके अपना थोड़ा रेकलेस ज्यादा हो रहा है, तो कनाओ सलाह देती है कि आराम से लड़ो, जल्दबाजी मत करो। तो ऐसे करके थोड़ा सा टाइम बीतता है कि फिर हम देखते हैं कि douma की बॉडी मेल्ट होने लगती है, आंख बाख बाहर गिर जाती है निकल के। और ये कैसे हुआ? ऑब्वियसली ये प्लान था शिनोबू का, ये प्लान उसने पहले ही बना लिया था एंड अभी सब उसके अकॉर्डिंगली हुआ है। अब हम शिनोबू को ये प्लान डिस्कस करते हुए देखते हैं कनाओ से, जहां पर शिनोबू कनाओ से बताती है कि हमें जैसे कि douma से बदला लेना है, मेन मतलब उनका douma से लफड़ा था। तो शिनोबू बताती है कि अगर douma फंसा तो हमें उससे खबना पड़ेगा। यस, उसने पहले ही पता लगा लिया था। तो कनाओ कहती है अरे नहीं, हम उससे लड़ेंगे ना, हम उसका डट के सामना करेंगे। शिनोबू बोलती है ये सॉफ्ट बच्चों वाली थिंकिंग थोड़ी साइड में रखो बेटा, दुनिया इतनी भी अच्छी नहीं है, एक अकेला हाशिरा कभी अपर मून वन या टू को नहीं हरा पाएगा। इसलिए शिनोबू विस्टेरिया फ्लावर से बना एक पॉइजन अपने शरीर में थोड़ा थोड़ा करके डाल रही थी, जो अब उसके बॉडी की रग रग में दौड़ रहा था। लगभग उसने 37 किलो के बराबर का विस्टेरिया पॉइजन अपने अंदर डाल रखा था। और शिनोबू कनाओ से बताती है कि ये पॉइजन उसे काफी ज्यादा वीक तो कर देगा, पर फाइनल स्लैश तुम्हें मारना पड़ेगा। तो अब यहाँ पे फाइनल स्लैश मारने के लिए इनोसुके एंड कनाओ आगे बढ़ते हैं। तभी douma अपनी एक टेक्निक यूज करता है, बुद्धि सत्वा, जिससे वहां पर एक बड़ा सा स्टैचू आ जाता है और douma उसके पीछे छुप जाता है। ना वो स्टैचू इन इनोसुके एंड कनाओ को काफी ज्यादा दिक्कत देता है और अगर देर कर दी तो douma फिर से ठीक हो जाएगा। और ऑप्शन ना बचने के कारण कनाओ अपनी ब्रीदिंग फ्लावर ब्रीदिंग स्टाइल का फाइनल फॉर्म यूज करती है, जो कि एक आइज वाली टेक्निक है। इससे तुम्हारे एनिमे के मूवमेंट्स तुम्हें काफी ज्यादा स्लो दिखते हैं और विजन भी इनहांस कर देती है ये, पर इससे आंखों की ब्लड वेसल्स पे काफी ज्यादा दबाव पड़ता है और इसको एक बार यूज करने के बाद अंधे होने के बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं। तो इस टेक्निक का यूज करके कनाओ उस स्टैचू के अटैक्स को डॉच करके कनाओ douma तक पहुंचती है और उसकी गर्दन उड़ाने वाली ही होती है कि तभी douma एक और अटैक करता है फ्रीज करने वाला, जिससे कि कनाओ रुक जाती है, मतलब गला उसका बच जाता है कटने से। तभी इनोसुके पीछे से अपनी स्वॉर्ड फेंकता है, जिससे कनाओ की जो स्वॉर्ड उसके गले में अटकी है वो पुश हो जाती है और उसका douma का गर्दन कट जाता है। और इस तरीके से douma का भी एंड होता है। एंड अब douma Shinobu से मरने के बाद मिलता है और वहां पर Shinobu खुश है, उसको कोई भी रिग्रेट नहीं है, अपना काम उसने बखूबी किया। पर douma हरामी यहाँ पे भी शुरू हो गया। Shinobu से douma कहता है कि मुझे शायद तुमसे लव हो गया है Shinobu, L O V E, क्या तुम मेरे साथ हेल चलोगी? बताओ ले भी कहाँ जा रहा है, हेल ले जा रहा है। तो इसके रिप्लाई ने Shinobu ने क्या कहा होगा ये तुम डायलॉग बॉक्स में मत देखो, बस तुम इमेजिन कर लो क्या कहा होगा, कोई सी गाली ऐड कर लो अपने मन से खतरनाक सी जो बैठ जाए फिर, मैंने सोच ली। और बाद में इनोसुके अपनी मॉम को याद करके रोता है और, और कनाओ भी पार्शली ब्लाइंड हो चुकी है, काफी कम दिखने लगा है। और तभी कनाओ को फील होता है कि Shinobu एंड कनाए उसको शाबाशी दे रही है। अब Tanjiro एंड Giyu को देखते हैं जो कि एक दूसरे को ट्रीट कर रहे हैं, एक दूसरे के घाव को भर रहे हैं, जला जुलू के जैसे हो पा रहा है कर रहे हैं। अब अपर मून फोर, हाँ यस, ये जो बंदी दिख रही है ये बंदी अब अपर मून फोर बन गई है, वही थोड़ी रैंक ऊपर नीचे हुई है इसकी वजह से। तो इसके पास इगोरो एंड मित्सुरी पहुंचते हैं। तो जैसे ही मित्सुरी यहाँ पर इस पे अटैक करने की कोशिश करती है, ये बहन जी एक दीवार खड़ी कर देती है, वहां से दीवार ले आती है, मतलब इनकी पावर तो तुम्हें पता है, इसलिए बेचारे दोनों कोशिश करते हैं लेकिन उसको टच भी नहीं कर पाते। और दूसरी तरफ हम देखते हैं muichiro एंड ग्योमोई himejima को मिल जाता है kokushibo. kokushibo muichiro को देख के बोलता है कि तुम फैमिलियर हो, तुम्हारा नाम बताना जरा। muichiro कहता है muichiro टोकिटो। तो kokushibo समझ जाता है कि सुगिकुनी जो सरनेम है वो खत्म हो चुका है। और आगे kokushibo muichiro को बताता है कि वो उसका डिसेंडेंट है मतलब muichiro का पूर्वज जो है वो kokushibo है, पर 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 दादा टाइप का। एंड नाउ इसी बात पे muichiro एंड kokushibo लड़ना चालू करते हैं, जिसमें कि muichiro को मार्क आ जाता है। फिर भी जब muichiro अटैक करता है kokushibo के ऊपर तो kokushibo को कुछ नहीं होता, लेकिन जब kokushibo अटैक करता है तो muichiro का एक हाथ कट जाता है। पर kokushibo इम्प्रेस्ड जरूर है muichiro का टैलेंट देखकर इतनी सी उम्र में। अब यहाँ पर kokushibo muichiro को ऑफर करता है डीमन बनने का। इतने में पीछे से genya उसे चुपके से अपनी गन से मारने का ट्राई करता है, पर भाई साहब गन का ट्रिगर दबाने से पहले ही kokushibo उसके पीछे आ जाता है एंड जिस हाथ से वो गन पकड़ा है उसका हाथ काट देता है पलक झपकते ही, और रुकता नहीं है, पूरे हाथ पैर भी काटता है और बीच से भी काट के अलग कर देता है। पर यस, हमें पता है इससे genya मरेगा नहीं। पर kokushibo को भी समझ में आ जाता है कि अरे ये मरा क्यों नहीं, पक्का ये डीमन खाता होगा। तो kokushibo को फिर याद आता है कि ऐसा 300 साल पहले उसको एक और बंदा मिला था जो कि डीमंस को खा जाता था, पर वो तो बीच से काटने में मर गया था। एंड नाउ इसी समय पर वहां पर sanemi भी आ जाता है अपने भाई को बचाने। नाउ यहाँ पर sanemi अपनी दिल की बात बताता है genya से। वो बताता है sanemi कि वो चाहता था कि genya एक नॉर्मल जिंदगी जिए, एक नॉर्मल इंसान की तरह फैमिली बनाए, एक नॉर्मल इंसान की तरह बुड्ढे हो, और कहता है कि मैं तुम्हारे पास एक भी डीमन नहीं आने देता और कम से कम तुम तो एक नॉर्मल जिंदगी जीते। इसलिए sanemi हमेशा मना करता था genya को कि तुम demon slayer मत बनो, इतना चिल्लाता था, ये रीजन था। नाउ अब यहाँ पे kokushibo एंड sanemi लड़ना चालू करते हैं, जहां पर दोनों एक दूसरे पे कई सारे अटैक्स करते हैं। वहां पर sanemi लिटरली kokushibo को वो फाइट देता है जो कि kokushibo को सदियों से नहीं मिली। पर तभी वहां पर थोड़ी देर बाद kokushibo के एक अटैक से sanemi डैमेज हो जाता है, जिससे उसका खून निकलता है। एंड जैसे कि sanemi का ब्लड स्पेशल है और इसको सूंघते ही साथ kokushibo थोड़ा सा मदहोश टाइप का हो जाता है, मतलब ड्रंक टाइप का। एंड यही मौका मिलते ही sanemi और अटैक्स करता है उस पर। नाउ यहाँ पर थोड़ी सी sanemi की स्टोरी बताई जाती है, बची कुछ चीज कैसे वो hashira बना, कैसे ट्रेनिंग वगैरह करी। तो ये मैंने एक सेपरेट वीडियो में काफी अच्छी तरीके से कवर करी है, उसके कई सारे फैक्ट्स भी बताए हैं, तो इसके बाद तुम देख लेना जानना हो, नहीं तो नॉर्मल बैक स्टोरी तो तुमने देखी है, एक्स्ट्रा जानना हो तो इसके बाद वो वीडियो चेक कर लेना। एंड जैसे कि दोनों की लड़ाई चलती है, sanemi हर्ट हो गया है लेकिन अपनी अटैक्स की स्पीड कम नहीं करता, जहां चोट लग रही है वहां के ब्लड को स्टॉप करते लड़ाई चालू रखता है। और इसी बीच लड़ते लड़ते sanemi एक बार genya की शॉर्ट गन भी यूज करता है, जो कि काफी खतरनाक मूवमेंट था, अमेरिकन ब्रीदिंग। नाउ तभी himejima sanemi से कहता है कि तुम अपने पेट का वुंड संभालो, घाव संभालो, जब तक मैं देख रहा हूँ अभी kokushibo को। नाउ फिर himejima आता है kokushibo की तरफ एंड kokushibo himejima की बॉडी को देख के बोलता है कि इसने अपनी बॉडी को पूरी तरीके से रिफाइन कर लिया है, जितना ह्यूमनली पॉसिबल है उस लेवल को पा लिया है। नाउ अब जैसे ही himejima भैया ब्रीद इन करते हैं, इतना तेज ब्रीद इन करते हैं कि kokushibo और आजू बाजू की चीजें उसकी तरफ खींचने लगती हैं। इनसेन मूवमेंट। अब दोनों फिर लड़ना चालू करते हैं, एक के बाद एक अटैक्स करते हैं। एंड लड़ाई के दौरान himejima उसकी स्वॉर्ड को अपनी चेन से फंसाकर तोड़ देता है, तो उसकी स्वॉर्ड का टुकड़ा एक जमीन पे तो गिर जाता है, पर क्योंकि kokushibo की स्वॉर्ड उसकी बॉडी का ही एक हिस्सा है तो वो रीजनरेट हो जाती है। तभी kokushibo एक अटैक करता है जिससे कि एक कट लग जाता है himejima के फेस पे। फिर himejima बोलता है कि ठीक है, ये पावर अब मुझे अभी यूज करनी पड़ेगी। और तभी देखते हैं भाई himejima अपना मार्क अवेकन कर लेता है जो कि उसके हाथ पे दिखता है। नाउ भाई साहब फुल पावर में लड़ेगा himejima. अब हम देखते हैं muichiro को जो कि काफी इंजर है, तो अपने आप को थोड़ा सा ट्रीट करता है, पट्टी वट्टी बांधता है, कहता है कि कम से कम अगर kokushibo को ही मार दूं तो सबको काफी राहत मिलेगी, भले ही बाद में मर जाऊं। तभी muichiro को genya दिखता है कटा हुआ, और genya कहता है muichiro से क्या तुम मेरे लिए वहां पे डला हुआ kokushibo का बाल ला सकते हो, मतलब ये बाल का कुछ करेगा। और वहां पर kokushibo himejima के मार्क को देख के कहता है कि तुम तो सत्ताईस साल कुछ के लगते हो और जिसका मार्क अवेकन हो जाता है वो तो सिर्फ पच्चीस साल तक ही जी पाता है, तो हो सकता है कि तुम आज रात को ही मर जाओ himejima। ऐसा समझ लो तुम कि तुम्हारी जिंदगी की उल्टी गिनती चल रही है। और यहीं पे kokushibo himejima को डीमन बनने का ऑफर देता है, कहता है कि अगर तुम डीमन बनोगे तो अपनी टेक्निक्स को और अपने आप को प्रिजर्व कर सकते हो लंबे समय तक, हमेशा के लिए। तो himejima कहता है एक इंसान की तरह जीने में और मरने में ही एक इंसान की डिग्निटी है, ऑनर है, रिस्पेक्ट है। और आगे himejima कहता है कि ऐसा तो नहीं हुआ होगा कि हर demon slayer जिसने मार्क अवेकन किया वो पच्चीस साल के बाद जी ही नहीं पाया, कोई ना कोई तो ऐसा हुआ होगा हिस्ट्री में जो पच्चीस साल से ज्यादा भी जिया हो। और ये बात सुन के kokushibo को कुछ बुरी यादें आने लगती हैं यार। एंड नाउ इसी बात पे वो दोनों फिर लड़ना चालू हो जाते हैं। इतने में sanemi भी अपने पेट के घावों को सिल लेता है और लड़ने के लिए आता है। एंड यस, यहाँ पे तुम sanemi का मार्क भी देखते हो जो कि अवेकन हो चुका है। एंड दोनों मिलके नाउ अब kokushibo से लड़ना चालू करते हैं। नाउ अब genya kokushibo के बालों को खा के अपने आप को रीजनरेट करता है, पर उसकी वजह से कुछ उसको muzan की वॉइसेस भी सुनाई देने लग जाती हैं। थोड़ा सा उसने muzan का ब्लड ले लिया है तो उसका थोड़ा डिमोनिफिकेशन टाइप का हो गया है। और दूसरी तरफ जैसे कि हमारे sanemi एंड himejima की काफी खतरनाक फाइट चल रही है kokushibo से, तो वहां पर दोनों मिलके एक साथ एक अटैक करते हैं जिससे कि kokushibo काफी डैमेज हो जाता है। और वो अटैक करने के बाद himejima एंड sanemi दूर रहते हैं डिस्टेंस में, लेकिन किसी तरीके से वो दूर डिस्टेंस में होने के बावजूद भी डैमेज हो जाते हैं। जब समझने की कोशिश करते हैं कि ये कैसे हुआ तो देखते हैं कि भाई kokushibo ने अपनी स्वॉर्ड काफी बड़ी लंबी कर ली है और खतरनाक भी। नाउ kokushibo फिर से अटैक करता है जिससे कि sanemi की भाई साहब दो उंगलियां कट जाती हैं। और sanemi कहता है कि अगर ऐसा होता रहा तो मैं तो एक बर्डन बन जाऊंगा। तभी दूसरी तरफ क्रिया ऑर्डर देता है क्रोस की मदद से tanjiro एंड giyu को कि फटाफट तुम muzan के पास पहुंचो। वो चाहता तो tanjiro एंड giyu को भी kokushibo के पास पहुंचा देता है इनकी मदद करने sanemi लोगों की, पर वो भरोसा दिखाता है sanemi, kokushibo, genya एंड muichiro पे कि वो लोग इस मैटर को संभाल लेंगे। और अब इसी तरीके से kokushibo अपनी लंबी शॉट से अटैक पे अटैक करे जाता है, पर sanemi एंड himejima कुछ नहीं कर पाते, वो लोग इंजर पे इंजर हुए जाते हैं, काफी खतरनाक खतरनाक घाव उन पे लगते जाते हैं। नाउ अब यहाँ पे फिर से sanemi पे काफी खतरनाक अटैक घलने वाला होता है कि तभी वहाँ पे muichiro आके sanemi को बचा लेता है। और genya को भी हम देखते हैं जो कि दूर खड़ा है, मदद करना चाहता है लेकिन अपनी हिम्मत नहीं जुटा पा रहा है क्योंकि पिछली बार क्या हुआ था उसको पता है। तो genya खुद से कहता है कि मैं तो कितना वीक हूँ यार, मैं तो कुछ कर ही नहीं पा रहा यहाँ पे। तो तभी वहाँ पर genya को tanjiro की कुछ बातें याद आती है जिसमें tanjiro बताता है कि वीक होना कोई बुरी बात नहीं है, इनफैक्ट वीक के पास सबसे ज़्यादा पोटेंशियल होता है, सबसे ज़्यादा रूम होता है ग्रोथ करने के लिए। और ये ऐसे ही कुछ Tanjiro की बातें याद करने में genya में जोश आ जाता है। जो kokushibo का टुकड़ा टूटा था ना स्वॉर्ड का, वो उठा के लेता है अपने साथ, लाके घूम रहा है, अब उसको भी खा लेता है। अब इससे उसका क्या होगा देखेंगे आगे। अब वहां पे himejima तंग आ चुका है उसके अटैक सह सह के, क्योंकि कुछ कर नहीं पा रहे वो लोग। तो himejima शांत रह के समझने की कोशिश करता है कि कैसे वो हमारे अटैक्स को जज कर पा रहा है, क्यों हमारे अटैक्स उसको लग ही नहीं पाए, ऐसी कौन सी पावर उसके पास जो उसको सब बता रही है। नाउ अब himejima फोकस करने की कोशिश करता है, ध्यान लगाने की कोशिश करता है, अपने सारे सेंसेस को एकदम रिफाइन करने की कोशिश करता है कि वो भी कुछ ऐसा जान पाए जिससे कि वो अटैक्स गैस करने में आसानी हो। एंड तभी वहां पर पता है क्या होता है, जैसे कि हमें पता है himejima देख नहीं सकता है, पर फोकस करने के बाद भाई साहब उसको कुछ ऐसा दिखाई देने लग जाता है, मतलब ट्रांसपेरेंट वर्ल्ड का एक्सेस भाई के पास आ चुका है। मतलब यही ट्रांसपेरेंट वर्ल्ड है जिससे तुम्हें दुनिया कुछ ऐसी दिखती है। मेन चीज़ लोग ऐसे दिखने लगते हैं, मसल्स वगैरह तुम देख सकते हो। और इसी का यूज़ kokushibo कर रहा था जिससे कि वो इनकी अटैक्स वगैरह को पहले ही जज कर पा रहा था, क्योंकि हमारे मसल्स वगैरह सबसे ज़्यादा पहले रिएक्ट करते हैं कुछ भी हम एक्शन करते हैं तो उनको देख के कोई बंदा समझ सकता है कि क्या करने वाला है ये। अब नाउ ट्रांसपेरेंट वर्ल्ड का यूज़ करके himejima भी यहाँ पर kokushibo के अटैक को डॉज कर देता है। अब तीनों साथ में अटैक करते हैं kokushibo के ऊपर, पर kokushibo काउंटर अटैक करने की कोशिश करता है तो तीनों kokushibo के पास बढ़ते हैं, उसके अटैक को डॉज कर करके जैसे तैसे पास पहुंचते हैं उसके। एंड उसके पास पहुंचने के बाद तीनों मिलके एक खतरनाक अटैक करते हैं जिससे कि kokushibo अच्छा खासा डैमेज हो जाता है। और यहाँ पे muichiro भी अपनी स्वॉर्ड kokushibo के अंदर डाल देता है और वो भी अटैक्स को डॉज कर पाया। मतलब यहाँ पे इन लोगों ने भी ट्रांसपेरेंट वर्ल्ड का यूज़ किया himejima के साथ। तभी वो आवाज़ लगाता है genya को, genya मैंने उसको पकड़ा है, अटैक करो। Now genya फिर अपनी गन से अटैक करता है एंड genya की गन तुम देख सकते हो भाई साहब kokushibo टाइप की हो गई थोड़ी सी। Now genya अपनी गोली जब चलाता है kokushibo पे तो kokushibo उसको डॉज कर देता है, पर भाई साहब अब वो नॉर्मल बुलेट्स नहीं है, वो पीछे से घूम के आती है एंड पीछे से घुस जाती है kokushibo में। एंड ये यस, genya ने kokushibo की पावर्स को थोड़ा यूटिलाइज किया है। एंड जैसे कि बुलेट्स kokushibo में घुस चुकी हैं तभी genya अपनी रियल पावर दिखाता है, जिसमें कि क्या होता है उन बुलेट्स में से पेड़ निकल आता है और वो पेड़ kokushibo को बांध लेता है। एंड यस, यही है genya का ब्लड डीमन आर्ट। नाउ अब यही मौका देख के हमारे बंदे kokushibo को मारने के लिए बढ़ते हैं उसकी तरफ एंड इसी को देख के kokushibo की फटने लगती है अब। और इसी बात पे kokushibo को कुछ याद आता है, पुरानी मेमोरी, जब इसी टाइप की कुछ उसकी फटी थी 400 साल पहले। और उस मेमोरी में ये होता है, एक दिन kokushibo ऐसे ही घूम रहा होता है तो घूमते घूमते उसको अपना छोटा भाई मिल जाता है। एंड यस, उसका छोटा भाई है योरिची सुगिकुनी। एंड योरिची सुगिकुनी उस टाइम काफी बुढ़ा हो चुका था और यही देख के kokushibo चौंक जाता है, क्योंकि मार्क वाले बंदे हमें पता है 25 साल से ज्यादा नहीं जी पाते, लेकिन योरिची जो कि 80 साल से ऊपर का हो चुका है भाई साहब अभी भी जिंदा है। एंड अब भले ही दोनों भाई हो, एक यहाँ पे डीमन है एक यहाँ पे स्लेयर। थोड़ी देर तो दोनों में भावनाएं दौड़ती है, पर फिर योरिची अपनी स्वॉर्ड निकाल लेता है और कोकुशिबो कुछ कर पाए उसके पहले ही भाई साहब अपना योरिची जो कि 80 साल से ऊपर का है फटाफट से एक कट मार देता है कोकुशिबो की गर्दन में। कोकुशिबो कुछ नहीं कर पाता और कोकुशिबो समझ जाता है इससे कि बुढ़ा होने के बावजूद भी योरिची की स्ट्रेंथ में कोई फर्क नहीं पड़ा और उससे कोकुशिबो की जलन वाली भावना फिर से दौड़ जाती है योरिची के खिलाफ जो थी जलन पहले से। कोकुशिबो कहता है योरिची से कि तुम हमेशा से स्पेशल ही थे, गॉड ने भी तुम्हें स्पेशल ट्रीट किया, इसलिए तुम्हें यहाँ से पावर्स दी हैं। और इसी के साथ कोकुशिबो योरिची के नेक्स्ट अटैक के लिए तैयार होता है, पर नेक्स्ट अटैक कभी आता ही नहीं, क्योंकि ओल्ड एज की वजह से यहाँ पर योरिची खड़े खड़े ही इस दुनिया को अलविदा कह देता है। नाउ इससे कोकुशिबो अब थोड़ा कॉन्फिडेंट हो जाता है कि अब तो कोई ऐसा माई का लाल बचा ही नहीं है जो कि मुझे अब कुछ कर पाए, मुझे मार पाए, क्योंकि योरिची जा चुका है। नाउ अब हम अपने करंट टाइम में आते हैं जहाँ पर कोकुशिबो की फटना चालू हुई थी, सबने बांध के रखा था, अपने बंदे आ रहे थे कोकुशिबो के मारने। तभी वहां पर कोकुशिबो भाई बहुत तेज चिल्लाता है, जिससे कि कोकुशिबो की पूरी बॉडी से स्वॉर्ड ही स्वॉर्ड निकल जाती है एंड जिससे कि भाई यस हमारे बंदे काफी ज्यादा डैमेज हो जाते हैं। एंड genya तो यार बेचारा बीस से ही दो हिस्सों में बढ़ जाता है, पर इस कंडीशन में होते हुए भी genya बोलता है कि नहीं मुझे सबको बचाना है। एंड अब himejima एंड sanemi फिर से अटैक करने के लिए आगे बढ़ते हैं, पर muichiro समझता है कि इस तरीके से तो ये फाइट खत्म ही नहीं होगी और बेचारे ये sanemi एंड himejima मारे जाएंगे और अभी तो muzan से भी लड़ना है, इसलिए muichiro कुछ ट्राई करता है। वो अपनी स्वॉर्ड को कोकुशिबो के अंदर डालता है और ज़्यादा अंदर डालता है और इससे कि उसकी ब्लेड रेड टाइप की हो जाती है और ये कोकुशिबो को काफ़ी ज़्यादा तकलीफ देती है और डिस्ट्रैक्ट तो कर ही देती है। तभी sanemi एक देता है और जैसे कि genya की कुछ बुलेट्स अभी भी कोकुशिबो के अंदर है तो genya उस हालत में भी अपना ब्लड डीमन आर्ट फिर से एक्टिवेट करता है एंड इतना ही में अपना himejima एक देता है। और muichiro की रेड ब्लेड देखने के बाद कोकुशिबो को याद आता है कि योरिची की ब्लेड भी इस तरीके से ही रेड हो जाया करती थी। एंड फिर थोड़ा सा फ्लैशबैक देखते हैं जब योरिची एंड मिचिकात्सु काफी स्ट्रॉन्ग थे, तो मिचिकात्सु योरिची से कहता था कि हम इस टाइम के सबसे महान स्वॉर्ड्समैन हैं और जिस टेक्निक को हमने मास्टर करने के लिए अपनी पूरी जिंदगी उसको दे दी, एक दिन जब हम इस दुनिया से चले जाएंगे तो वो टेक्निक भी चली जाएंगी। तो योरिची यहाँ पर रिप्लाई में कहता है कि अपने आप को इतना महान भी मत समझो, हम इस दुनिया के एक छोटे से कण के बराबर हैं और इतने सारे लोगों की हिस्ट्री में हम भी एक हैं और आगे भी फ्यूचर में हमसे महान लोग आएंगे, कहो अभी आ गए हो छोटे से अभी वो बच्चे हो। एंड भाई साहब क्या बात कही है। और वापस बैटल फील्ड का नजारा देखते हैं जहां पर कि himejima ने जैसे कोकुशिबो के फेस पे अटैक किया था, पर वो कोकुशिबो की गर्दन में थोड़ा सा अटक जाता है, तब sanemi पीछे से उसी himejima के वेपन पे मारता है, जिससे कि भाई साहब फाइनली कोकुशिबो की गर्दन उड़ जाती है। पर क्या आप खेल, खेल खत्म ना वो कोकुशिबो को भी थोड़ा थोड़ा समझ में आने लगता है कि उसके टाइम के लोग ही बस स्पेशल नहीं थे, क्योंकि ये लोग जिनके पास breathe of the sun, sun breathing भी नहीं है, फिर भी इनने इतनी तगड़ी टक्कर दी कोकुशिबो जैसे बंदे को। इवन इन लोगों ने अपनी ब्लेड को रेड करने का तरीका भी खोज लिया। पर फिर कोकुशिबो कहता है कि लेकिन मैं कभी हार नहीं मानूंगा, मेरा भले ही गला कट गया हो लेकिन मैं मरूंगा नहीं। एंड फिर वो अपनी ब्लीडिंग स्टॉप करता है एंड फिर लड़ने के लिए तैयार। ना वो अब himejima एंड sanemi फिर से अटैक्स करना चालू करते हैं, पर हमारे जो muichiro एंड genya है उनका काफी ब्लड लॉस हो जाने के कारण अब उनके चांसेस बचने के बहुत कम है। और इवन यहाँ पर muichiro तो सीधा अलविदा ही कह देता है दुनिया को। अब भाई साहब यहाँ पे kokushibo अपना हेड फिर से रीजनरेट कर लेता है और अब तो और ज़्यादा खतरनाक हो चुका है। पर अब यहाँ पे कुछ चीज़ें उसको खुद को ही खटकने लगती है। वो खुद से कहता है कि मुझे तो एक महान समुराई बनना था, ये मैं क्या बन गया। तभी kokushibo को अपने छोटे भाई की आवाज़ सुनाई देती है, छोटे योरिची की, जिसमें छोटा योरिची बोलता है भाई तुम्हें वर्ल्ड का सबसे महान समुराई बनना है ना, तो मैं फिर वर्ल्ड का सेकंड स्ट्रॉन्गेस्ट समुराई बनूंगा। एंड अब यहाँ पे kokushibo की बॉडी धीरे धीरे बिखरने लगती है, गायब होने लगती है। उतने में himejima एक अटैक और धर देता है जिससे उसकी बॉडी तबाह हो जाती है एंड sanemi भी काम कर देता है। Now kokushibo अब अपने एंड में है, कहता है कि नहीं मैं नहीं मर सकता, अभी भी जी रीजनरेट हो सकता हूँ। एंड जब kokushibo पूरा खत्म हो जाता है, आखिरी शब्द बोलता है कि मैं बस तुम्हारे जैसा बनना चाहता था योरिची, बस इतना ही चाहता था। नाउ अब kokushibo, जिसका कि नाम मिचिकात्सु होता है, उसकी एंड योरिची की हम बैक स्टोरी देखते हैं। अब जो ये योरिची एंड मिचिकात्सु थे वो जुड़वा भाई थे, पर योरिची छोटा भाई था एंड kokushibo मतलब मिचिकात्सु बड़ा भाई था। पर यहाँ पे योरिची के सर में यहाँ पर एक मार्क टाइप का था, निशान था पैदा होते साथ ही। तो उसको देखने के बाद इनके फादर डिसाइड करते हैं कि योरिची को हमें एग्जीक्यूट कर देना चाहिए। पर फिर योरिची की मम्मी ने आतंक मचा दिया, इसलिए फिर बच गया योरिची। एक कंडीशन पे कि जब योरिची दस साल का होगा तो उसे टेम्पल भेज दिया जाएगा और वहां पे उसको पुजारी बनना पड़ेगा। एंड now इसी के साथ दोनों भाइयों को एकदम अलग रखा जाता था, अलग रूम्स में अलग खाना होता था दोनों का एंड दोनों के कपड़े भी अलग होते थे और दोनों को मिलने भी नहीं दिया जाता था। योरिची ज्यादातर टाइम अपनी मम्मी से चिपका रहता था उनके लेफ्ट साइड में। तो मिचिकात्सु को लगता था कि कैसा बच्चा है, तो मम्मी से चिपका रहता है, ये तो बुद्धू है। और एक दिन मिचिकात्सु योरिची के लिए एक बांसुरी बना के लाता है और उसे वो गिफ्ट में दे देता है और उसको देख के योरिची कुछ कहता नहीं है, बस उसको अपने पास रख लेता है। और हाँ, अभी तक योरिची कभी हंसा नहीं है एंड छह सात साल का होने के बावजूद भी उसने अभी तक एक शब्द मुंह से नहीं बोला, तो लोगों को लगता है कि ये गूंगा बहरा है। पर एक दिन यहाँ पे जब मिचिकात्सु प्रैक्टिस कर रहा था अपनी स्वॉर्ड से, तब योरिची पहली बार अपने मुंह से शब्द निकालता है, बोलता है कि तुम्हें एक महान समुराई बनना है ना भाई, और कहता है कि मुझे भी बनना है। और ये कहते साथ ही भाई साहब उसकी खुशी का ठिकाना ही रहता, काफी खुश होता है वो ये बोलते हुए। तो मिचिकात्सु सोचता है कि ये कैसे समुराई बनेगा, समुराई को तो खतरों से लड़ना होता है और ये योरिची तो मम्मी को देखते साथ उनसे चिपक जाता है, ये क्या समुराई बनेगा। तो वैसे तो नॉर्मली योरिची अपने मिचिकात्सु भाई को प्रैक्टिस करते हुए देखता था और ऑब्जर्व करता था, पर एक दिन उनको देख के योरिची बोलता है कि मुझे भी लड़ना है। तो उनका टीचर, उनका जो मास्टर वहां पे था, वो योरिची को बेसिक तलवार चलाना सिखाता है, बिल्कुल बेसिक, और स्टांस लेना सिखाता है बस। और फिर मास्टर थोड़ी सी ऐसी लड़ाई करता है योरिची के साथ, ऐसे ही टेस्ट करने के लिए। तो भाई साहब योरिची उस टीचर को इतना गंदा पेल देता है कि टीचर बेहोश हो जाता है और इंजर भी। अब ये बहुत बड़ी बात है क्योंकि एक बच्चा जिसने पहली बार जिंदगी में स्वॉर्ड पकड़ी है, उसने इतना बुरा हाल कर दिया अपने मास्टर का, जो कि मास्टर था। पर इसके बाद योरिची कहता है कि अब मैं नहीं बनूंगा समुराई वमुराई, मुझे नहीं बनना, क्योंकि उसको पता चल गया है कि दूसरों को हर्ट करके कैसा फील होता है। एंड थोड़ी देर बाद मिचिकात्सु योरिची से पूछता है कि तुमने मास्टर को धोया कैसे? तो योरिची कहता है कि मैंने बस उनकी मसल्स देखे और उनकी बोन्स देखी, हड्डियां देखी, तो मुझे पता चल गया कि ये क्या अटैक करने वाले हैं, तो मैं उनसे आसानी से डॉज करा और उनको पेल दिया। एंड now अब हमें पता है नॉर्मल व्यक्तियों को दूसरे के मसल्स और बोन्स वगैरह नहीं दिखती नॉर्मल आंखों से, तो इसका मतलब यह है योरिची के पास पहले से ही ट्रांसपेरेंट वर्ल्ड की पावर थी, एबिलिटी थी, जो कि जब लोगों को जब मिलती जब उनका मार्क डेवलप हो जाता है। लेकिन भाई साहब जैसे कि योरिची मार्क के साथ ही पैदा हुआ था तो उसको सारी पावर्स वगैरह भी पहले से मिली थी। पर पहले से स्वॉर्ड्समैनशिप का इतना अच्छा टैलेंट होने के बावजूद भी योरिची को स्वॉर्ड्स वगैरह के बारे में बातें करने में इतना मजा नहीं आता था। वो तो बोलता था कि चलो भाई पतंग उड़ाते हैं, खेल खेलते हैं, ऐसे गेम्स वगैरह में उसको ज्यादा इंटरेस्ट था। फिर बाद में वो मास्टर योरिची के फादर को पूरी सिचुएशन बता देता है उसके साथ क्या हुआ। तो योरिची के फादर फिर मिचिकात्सु एंड योरिची की पोजीशन स्विच कर देते हैं। मतलब योरिची जैसे दस साल में मंदिर जाने वाला था, पुजारी बनने वाला था, अब वो काम करेगा मिचिकात्सु एंड योरिची बनेगा एक समुराई। तो ये हाल हुआ तो बेचारे मिचिकात्सु के थोड़े से तोते उड़ गए, रातों की नींद भी उड़ गई। पर एक दिन रात में अचानक से योरिची मिचिकात्सु के पास रात में तीन बजे आता है और बताता है उसको कि मॉम नहीं रही। एंड यही बता के उसी रात उसी पल योरिची निकल जाता है टेम्पल की ओर। वैसे तो उसको टेम्पल नहीं जाना था, वो मिचिकात्सु को जाना था, लेकिन वो टेम्पल खुद चला गया क्योंकि वो अपने भाई का सपना नहीं तोड़ सकता। और जो फ्लूट मिचिकात्सु ने योरिची को दी थी, योरिची वो अच्छे से संभाल के रखता है एंड वो भी अपने साथ ले जाता है। भले ही वो फ्लूट किसी काम की नहीं थी, वो खराब बनी थी, पर यहाँ पे चीज मायने नहीं रखती, बनाने वाला रखता है। अब नाउ योरिची जा चुका है टेम्पल एंड एक दिन मिचिकात्सु अपनी मॉम की डायरी पढ़ता है जहाँ पर लिखा हुआ होता है कि उसकी मॉम का धीरे धीरे लेफ्ट वाला साइड, लेफ्ट वाला बॉडी का पोर्शन वीक हो रहा था, इसलिए वो एक तरफ पूरा झुक जाया करती थी एंड इसीलिए योरिची लेफ्ट साइड में चिपका रहता था। बेसिकली चिपका नहीं रहता था, वो सपोर्ट दे रहा होता था। योरिची को अपनी एबिलिटी की वजह से पता चल गया था कि इनको यहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम है, इसलिए वो उनको सपोर्ट देता रहा। अब यहाँ पे मिचिकात्सु की नफरत योरिची के लिए काफी ज्यादा बढ़ जाती है क्योंकि योरिची को टैलेंट के साथ साथ एबिलिटी भी मिली है एक गॉड गिफ्टेड, और मिचिकात्सु तो उसका जुड़वा भाई है लेकिन उसको तो कुछ नहीं मिला। और योरिची मॉम के साथ ज्यादा समय बिता पाया या फिर ऐसी छोटी मोटी चीजों की वजह से मिचिकात्सु की नफरत काफी ज्यादा बढ़ जाती है। इतनी बढ़ जाती है कि वो चाहने लगता है कि योरिची जिंदा भी ना रहे। एंड तो योरिची के फादर उसे टेम्पल से वापस बुलाने के लिए काफी बार ट्राई करते हैं, लेकिन योरिची मना कर देता है। पर ज्यादा फोर्स करते तो योरिची टेम्पल से भी भाग जाता है, अपना अलग रहने लगता है, फिर अपनी अलग जर्नी करता है वो। नाउ ऐसे करते काफी टाइम बीत जाता है, मिचिकात्सु की शादी हो जाती है, बच्चे वगैरह भी हो जाते हैं और उतने टाइम तक मिचिकात्सु काफी खुश रहता है ये समझ के कि योरिची तो जा चुका है, कभी नहीं आएगा। पर एक दिन यहाँ पे मिचिकात्सु के ऊपर एक डीमन अटैक कर देता है, तो मिचिकात्सु उसका उतना ज्यादा कुछ नहीं उखाड़ पाता, लेकिन तभी वहां पे आ जाता है योरिची। एंड यहाँ पे इतने टाइम बाद योरिची एंड मिचिकात्सु फिर मिलते हैं एंड योरिची उस डीमन को आसानी से मार देता है क्योंकि अब वो काफी ज्यादा स्ट्रांग हो चुका है। डीमन को मारने के बाद योरिची मिचिकात्सु से माफी मांगता है कि माफ करना भाई, आने में थोड़ी देर हो गई। और ये सुन के भाई साहब मिचिकात्सु का खून खौल जाता है और इसलिए वो अपने बीवी बच्चे फैमिली छोड़ के demon slayer बनने की राह में निकल जाता है। एंड जैसे कि अब उसको ट्रेनिंग करनी पड़ेगी तो वो जाता है योरिची के यहाँ, जहाँ पर वो देखता है कि योरिची दूसरे demon slayer के साथ काम कर रहा है, उनको ब्रीदिंग स्टाइल भी सिखा रहा है। और ब्रीदिंग स्टाइल में वो सबको वैसे तो सन ब्रीदिंग ही सिखाता है, पर वहां पर कोई उसको सीख नहीं पाता, क्योंकि यहाँ पर सन ब्रीदिंग काफी ज्यादा पावरफुल तो है लेकिन उतनी ही ज्यादा मुश्किल है सीखने के लिए। तो इसी तरीके से लोग वहां पर सन ब्रीदिंग से इंस्पायर्ड होकर अपनी खुद की ब्रीदिंग स्टाइल इन्वेंट करते हैं एंड ऐसे करके कई सारी ब्रीदिंग स्टाइल्स एग्जिस्टेंस में आती हैं। और मिचिकात्सु भी उनके साथ ट्रेनिंग करता है तो वो भी सन ब्रीदिंग सीखने की कोशिश करता है एंड सबकी तरह वो भी नहीं सीख पाता, तो अपनी खुद की ब्रीदिंग स्टाइल बनाता है वो मून ब्रीदिंग। और यहाँ तक कि ब्रीदिंग स्टाइल देने के साथ साथ योरिची ने मार्क्स की पावर भी यहाँ पे दी है। वहां पर उसके टाइम के जितने भी demon slayer थे उनको कई सारे बंदों को यहाँ पे मार्क भी डेवलप हो गए थे, जिससे कि उनकी पावर काफी ज्यादा बढ़ गई थी एंड डीमंस की उस एज में सामत आ गई थी। इसलिए इस एज को यहाँ पे गोल्डन एज भी कहा जाता है डीमन स्लेयर्स का। एंड जैसे कि मेन चीज अपना मिचिकात्सु योरिची से ज्यादा स्ट्रांग होना चाहता था और वो जितनी भी कोशिश करे, जितनी भी चीजें ट्राई करे, नहीं हो पाया। मार्क भी उसने अपना डेवलप किया लेकिन उसके बावजूद भी नहीं हो पाया योरिची से ज्यादा सुपीरियर, क्योंकि योरिची में भाई साहब पहले से ही टैलेंट था, गॉड गिफ्टेड टैलेंट था। एंड नाउ इसी तरीके से एक दिन मिचिकात्सु को मुजान मिल जाता है, जो कि मिचिकात्सु को ऑफर देता है कि कैसा रहेगा कि तुम अमर हो जाओ एंड फिर तुम आराम से अपनी टेक्निक को मास्टर कर सकते हो और स्ट्रांग हो सकते हो और मेन चीज अपनी टेक्निक्स को जिंदा रख सकते हो एंड फिर तुम्हें कोई नहीं हरा पाएगा, वो व्यक्ति भी नहीं। एंड इसी पॉइंट पे हम बैक स्टोरी से बाहर आते हैं और वहीं पे आ जाते हैं जहां पर कि बुड्ढा योरिची एंड कोकुशिबो आमने सामने है। और अब जैसे कि बुड्ढा होने के बावजूद भी योरिची डीमन वाले कोकुशिबो यानी कि मिचिकात्सु को पैथेटिक फील करवा देता है, तो इससे ऑब्वियसली गुस्सा तो आता है कोकुशिबो को और इसलिए वो पता है क्या करता है, जैसे कि योरिची खड़ा खड़ा मर चुका है लेकिन फिर भी कोकुशिबो एक अटैक करता है योरिची पे, जिससे कि योरिची बीच से खड़े जाता है। तभी उसी मूवमेंट में वो देखता है योरिची के पास वो फ्लूट रखी है जो कि मिचिकात्सु ने ही बचपन में उसको योरिची को दी थी। योरिची ने आज तक इस मूवमेंट तक वो संभाल के रखी थी, पर कोकुशिबो के अटैक से वो भी कट जाती है बीच से। एंड ये सब देखने के बावजूद भी कोकुशिबो चिल्लाता है I hate you, I hate you Yoriichi. पर इसके बावजूद भी आंसू तो कोकुशिबो के भी बहते हैं। एंड नाउ इसी के साथ हम अपने करंट टाइम में आते हैं जहां पर कोकुशिबो जाते जाते बोलता है कि मैंने जिंदगी में क्या पाया, अपना परिवार छोड़ दिया, अपनी इंसानियत छोड़ दी, अपने बचे हुए डिसेंडेंट को बिना सोचे समझे मार दिया। एंड अब वो जैसे कि धीरे धीरे खत्म हो रहा है। एंड आगे वो कहता है कि जब मैंने और मुजान ने मिलकर जितने भी सन ब्रीदिंग वाले यूजर्स हमें दिखे हमने उन सबको मार दिया, तो यहाँ पे ये लड़का सन ब्रीदिंग कैसे यूज कर सकता है, आज सन ब्रीदिंग एग्जिस्ट कैसे कर रही है, मतलब योरिची की एक निशानी ये मिटा नहीं पाए। और कोकुशिबो खुद भी बोलता है कि मैं ऐसी छाप कभी क्यों नहीं छोड़ पाया, मैं और तुम एक जैसे होके भी इतने डिफरेंट क्यों थे। और मेन कोकुशिबो कहता है कि मैं पैदा ही क्यों हुआ था, बोलो योरिची।
बोलो। एंड यही कुछ आखिरी शब्द थे kokushibo के। एंड इसी के साथ kokushibo पूरा गायब हो जाता है, उसके कपड़े बस रह जाते हैं। tanjiro ध्यान से देखता है कि उसके कपड़ों में कुछ रखा हुआ है एंड वो चीज है वही फ्लूट जो उसने योरिची को दी थी, पर उससे उसी दिन गलती से कट गई थी। एंड उस दिन के बाद से kokushibo अपने पास हमेशा रखा रहा। एंड मेन डिफरेंस जो दोनों भाइयों में था वो तो हमें साफ पता दिख रहा है, सोच का था। एंड ऐसा कुछ डिफरेंस तुम कह सकते हो Zenitsu एंड kaigaku में भी था। kaigaku एंड kokushibo ने जेलेसी का रास्ता अपनाया, बुरा रास्ता अपनाया, दैट्स वाई उनका एंड ऐसा हुआ। और यहाँ पे हम कह सकते हैं कि kokushibo के मन में योरिची के लिए प्यार तो था, लेकिन वो प्यार नफरत के आगे नहीं जीत पाया। And now the fight with upper moon one is over. sanemi तो बेहोश हो गया है एंड muichiro तो रहा ही नहीं। तो himejima उसके पास आके muichiro की आईज क्लोज करता है for the last time. Genya अपनी आखिरी सांसें गिन रहा है, तो himejima फिर sanemi को उठा के उसके पास ले आता है। नाउ अब muichiro मरने के बाद अपने भाई से मिलता है yuichiro से। एंड muichiro को वहां देखकर yuichiro काफी गुस्सा होता है, कहता है कि muichiro तुम यहाँ पे क्यों आ गए, तुम सिर्फ 14 साल के हो, अभी यहाँ मत आओ, अभी तुम्हारा यहाँ आना सही नहीं है। तो muichiro वहां पे कहता है कि तुम जब मुझे छोड़ के गए थे तब तो तुम सिर्फ 11 साल के थे, तो फिर तो वो और भी सही नहीं है। लेकिन फिर भी yuichiro बोलता है कि अभी मत मरो muichiro, अभी तुम्हें और जीना होगा, अब हमें पता है कुछ नहीं हो सकता। एंड बाहर sanemi देखता है genya को, जो कि अब धीरे धीरे बिखर के गायब होने लगा है, मतलब कुछ लास्ट पल बचे हैं बस। एंड जाते जाते genya कहता है sanemi से कि एक बोझ बनने के लिए सॉरी ब्रदर। एंड यहाँ पे sanemi रो पड़ता है, बोलता है कि तुम एक बोझ कभी नहीं थे, मैंने आज तक तुम्हें जितना भी कुछ बुरा कहा उसके लिए सॉरी। sanemi कहता है मैंने बस तुम्हें सेफ रखना चाहा था, मैं चाहता था कि तुम जियो, तुम लंबी जिंदगी जियो, तुम्हें दुनिया की सारी खुशी मिले, क्योंकि मेरा भाई दुनिया का सबसे स्वीट इंसान है। एंड यस, <laughs> इसी तरीके से genya अलविदा कहता है, हमेशा के लिए चला जाता है। एंड नाउ इससे sanemi बहुत बुरी तरीके से टूट जाता है। पर himejima कहता है कि अभी लड़ाई खत्म नहीं हुई है, अभी मेन आदमी muzan बचा है। एंड अब ये खबर अपर मून वन मारा गया एंड अपने कुछ साथी भी मारे गए, ये खबर क्रोस फैला देते हैं, जिसको सुनकर tanjiro काफी रोता है। एंड अब tanjiro को वो लेटर मिल चुका है जिसमें सन ब्रीदिंग के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन है। एंड उसमें बताया है कि सन ब्रीदिंग के टोटल 13 फॉर्म है, जिसमें से कि tanjiro को 12 बस आते हैं अभी। पर tanjiro कहता है कि कोई बात नहीं, लेकिन फिर भी मैं muzan को हराऊंगा। नाउ अब हम muzan के ककून की तरफ देखते हैं, जो कि उससे बस बाहर आने वाला है, मतलब तमायो अब और होल्ड ऑन नहीं कर सकती। तभी वहां पर उसी लोकेशन पे demon slayer के कई सारे ट्रूप्स और पहुंच जाते हैं। एंड ये सारी चीजें यहाँ पे जो हो रही हैं, किरिया यहाँ पे पूरी एनालाइज कर रहा है, ये सब देख रहा है। एंड यहाँ पर इन बंदों को इस लोकेशन पे देख के ही वो समझ जाता है कि ये लोग तो अब काम बिगाड़ने वाले हैं। एंड वो तुरंत इन लोगों को वहां से भागने के लिए कहता है कि यहाँ से भाग जाओ, muzan से बहुत दूर भागो। पर अब जैसे कि काफी देर हो चुकी है, muzan अपने ककून से बाहर आता है और वहां से निकलते ही साथ वहां पे पूरे के पूरे बंदों को सफा चट कर देता है muzan, पलक झपकते ही सबको मार देता है। एंड उनके ब्लड की वजह से अब muzan रिकवर हो रहा है वापस, जैसे कि तमायो ने काफी वीक कर दिया था, अब धीरे धीरे इनकी वजह से रिकवर हो रहा है, इसलिए क्रिया बोल रहा था कि ये काम बिगाड़ देंगे। नाउ हम तमायो को देखते हैं जो कि जिसका कि बस सर बस बचा है अब। वो मुजान से कहती है कि मेरा हस्बैंड और मेरे बच्चे वापस करो। तो मुजान कहता है कि ठीक है, मैं तुम्हें उन्हीं के पास भेज देता हूँ। एंड तो वो फिर तमायो का सर डिस्ट्रॉय कर देता है। तुरंत जैसे ये हुआ यूशिरो को भी भनक लग जाती है कि क्या हो गया है, तमायो नहीं रही। तभी मुजान के पास और कुछ demon slayer के ट्रूप्स आने लगते हैं, जिनको कि मुजान मार मार के और अपनी एनर्जी रिकवर करता है। अब यहाँ पे एकदम से क्रिया घबरा जाता है कि अब क्या किया जाए। ऐसे तो मुजान अपनी पूरी एनर्जी रिकवर कर लेगा, स्ट्रेंथ रिकवर कर लेगा और तमायो का सेक्रीफाइस वेस्ट चला जाएगा। किरिया इस सब का दोष अपने ऊपर ले लेता है कि मैं सही से ऑर्डर्स नहीं दे पाया ये वो, और कहता है अब तो सब खत्म हो गया। पर पीछे से उसकी बहन एक तबड़ाक देती है, कहती है कि अभी लड़ाई खत्म नहीं हुई है, अभी हार मत मानो, अभी आगे की फटाफट ऑर्डर्स दो, जो हो गया वो हो गया। तो फिर किरिया क्रोस की मदद से सबको इन्फॉर्म कर देता है कि मुजान जिंदा हो गया है, मुजान ककून से बाहर आ गया है, काफी खतरनाक पावरफुल होके। एंड सबसे कहता है कि सारे लोग उसके पास पहुंचो फटाफट। नाउ यहाँ पे हम देखते हैं मित्सुरी एंड इगोरो यहाँ पे अपर मून 4 नाकीमे को संभाल रहे हैं और दूसरी तरफ सबसे पहले रिवाइव्ड मुजान से मिलते हैं तानजीरो एंड गियू। तानजीरो तो मुजान को देख के अपना आपा खोने लगता है। तभी गियू कहता है कि आराम से। तानजीरो कहता है कि तुम्हें हिसाब चुकाना होगा। तो मुजान कहता है कि क्या तुम लोग लगे रहते हो, क्या हो गया अगर तुम्हारी फैमिली मर गई, तुम्हारे फ्रेंड्स मार दिए गए मेरी वजह से। नॉर्मली भी तो दुनिया में कई लोग मरते हैं अलग अलग कॉजेज की वजह से, नेचुरल डिजास्टर वगैरह से, तो क्या उनसे कोई रिवेंज लेता है? तो मुझे भी एक डिजास्टर मान के अपनी मौत एक्सेप्ट करो। एंड यही बोल के मुजान अटैक करना चालू कर देता है, जिसमें अपने हाथों को लंबा करके वो यहाँ वहाँ फेंक रहा है सॉर्ड की तरह। Now Tanjiro उसके अटैक डॉज कर करके उसके पास जाने की कोशिश करता है, पास आके अटैक करने की जैसी कोशिश करता है कि एक स्लैश मुजान का तानजीरो की आंख में लग जाता है। ना मुजान भी यहाँ पर उनका प्लान समझ जाता है कि ये लोग लड़ाई को खींचना चाहते हैं जिससे कि सुबह हो जाए और मुजान धूप की रोशनी से मारा जाए, क्योंकि नॉर्मली तो मार नहीं सकते तो मुजान को। तो मुजान कहता है कि इस कैसल के अंदर लाइट घुस ही नहीं सकती। नाउ जैसे कि नाकीमे के पास इगोरो एंड मित्सुरी थे, नाकीमे यहाँ पर इंफॉर्मेशन भेजती है मुजान को कि मित्सुरी एंड इगोरो मारे गए। Now Tanjiro फिर से खड़ा होता है अटैक करने के लिए, बोलता है कि मैं देख नहीं सकता तो क्या हुआ, मैं सूंघ तो सकता हूँ। तो मुजान के अटैक को वो स्मेल करने की कोशिश करता है, लेकिन काफी फास्ट अटैक होते हैं तो उसकी स्मेलिंग वाली पावर बिल्कुल काम नहीं करती यहाँ पे। एंड now यहाँ पे अचानक से तानजीरो एंड गियो के पास इगोरो एंड मित्सुरी आ जाते हैं हेल्प करने के लिए।
हाँ?
पर फिर नाकीमे का क्या हुआ, यही चीज से मुजान सोचता है कि तभी हम देखते हैं नाकीमे को जिसपे कि यूशिरो ने कोई स्पेल टाइप का डाल दिया है, जिससे कि वो नाकीमे को मैनिपुलेट कर रहा है और नाकीमे सही से काम नहीं कर पा रही। और इसलिए यहाँ पर मुजान को इन्फॉर्मेशन मिली थी कि मित्सुरी एंड इगोरो मारे गए, क्योंकि वो यूशिरो ने भिजवाई थी रॉन्ग इन्फॉर्मेशन। अब यहाँ पर जैसे कि यूशिरो काफी ज्यादा खुन्नस खाया हुआ है मुजान से, क्योंकि मुजान ने काफी बड़ी चीज छीन ली उसकी। एंड अब now Muzan भी काफी गुस्सा है और पूरा का पूरा कासल उल्टा सीधा हो रहा है, गेट खुले बंद हो रहे, कहीं से भी कुछ भी आ जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर नाकी में फोकस नहीं कर पा रही है, मैनिपुलेट हो गई है वो। अब थोड़ी सी हम झलक देखते हैं यहाँ पर यूशिरो जब इगोरो एंड मित्सुरी नाकीमे से लड़ रहे होते तो चुपचाप से यूशिरो आता है। मित्सुरी एंड इगोरो जब उससे लड़ रहे होते तो तभी यहाँ पर यूशिरो प्लान बनाता है कि तुम दोनों लड़ने की एक्टिंग करो, मैं चुपचाप पीछे से जाके इस पे अपना स्पेल डाल देता हूँ। एंड उसी का प्लान का नतीजा है यूशिरो उसको कंट्रोल कर रहा है। नाउ यहाँ पर मुजान पूरी कोशिश कर रहा है जिससे नाकीमे का कंट्रोल वापस मुजान के पास आ जाए, लेकिन यूशिरो भी यहाँ पर अपनी पूरी जान लगा रहा है। एंड मुजान काफी ज्यादा आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है ये चीज देख के, इसलिए भाई साहब गुस्से में वो नाकीमे को कंट्रोल नहीं कर पाता तो नाकीमे को डिस्ट्रॉय कर देता है ऐसे करके। एंड जैसे कि नाकीमे खत्म तो पूरा का पूरा इन्फिनिटी कैसल खत्म। पर यहाँ पर बिल्कुल थोड़ा सा अभी टाइम है क्योंकि थोड़ा टाइम लगेगा नाकीमे को पूरी तरीके से मरने में, तो इनके पास थोड़ा सा टाइम है। पर तभी यहाँ पर मुजान मित्सुरी पे अटैक करने लगता है तो अपना तानजीरो अपनी स्वॉर्ड फेंक के मारता है मुजान के सर में। एंड इसी मूवमेंट पे यहाँ पर पूरा का पूरा इन्फिनिटी कैसल कोलैप्स हो जाता है, बिखर जाता है गिर के। एंड अब सारे के सारे बंदे बाहर आ चुके हैं। एंड जैसे कि अभी भी मुजान यहाँ पे जिंदा है, रात है अभी भी, और अपने बंदों को भी थोड़ी मोड़ी चोट आई है। एंड अब यहाँ पे चालू होगी जिंदगी की मेन बैटल। पर अब जैसे कि इन्फिनिटी कैसल खत्म हो चुका है तो इसी के साथ खत्म होता है इन्फिनिटी कैसल आर्क। और जैसे कि आज हम यही कवर कर रहे थे तो यही तक था इन्फिनिटी कैसल आर्क। अब यहाँ पर चालू होगा सनराइज काउंटडाउन आर्क, जिसमें कि demon slayer खत्म हो जाएगा। फिर कई सारी चीजें तुम यहाँ पे देख चुके हो। अब यहाँ पर बस होल्ड ऑन करना है, जैसे तैसे मुजान को यहाँ पर सुबह तक बनाए रखना है जिससे कि धूप से उसका काम हो जाए। पर क्या वो इस चीज में सक्सेसफुल होते हैं, कैसे सक्सेसफुल होते हैं, ये सब देखेंगे हम नेक्स्ट पार्ट में। अगर इसमें अच्छा रिस्पॉन्स आता है इस वाली पार्ट में तो फटाफट मैं लेके आऊंगा जल्दी से जल्दी, क्योंकि अच्छा रिस्पॉन्स आएगा तो मेरा मोटिवेशन आएगा, मोटिवेशन आएगा तो जल्दी से जल्दी वीडियो आएगा। पसंद आए तो शेयर वगैरह करो और अपने इमोशंस जो तुम्हें अच्छे मूवमेंट लगे इस वीडियो के वो कमेंट में शेयर करो। तो इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंड इसमें तो काफी ज्यादा मेहनत लग गई है, बहुत बड़ी भी हो गई है। चलो बाय।